So hey guys, welcome back. अब हम लोग कुछ नेक्स्ट फ्यू कैरेक्टर्स पढ़ेंगे जो कि living organisms में प्रेजेंट होता है या जो इंपॉर्टेंट features है living organism के, और देखेंगे कि कि वो कैरेक्टर्स डिफाइनिंग फीचर हैं या नहीं। तो अब अगला जो कैरेक्टर है वो है आपका metabolism. ठीक है, metabolism जैसा कि मैंने आपको फर्स्ट लेक्चर में ही बताया था कि metabolism क्या है, sum of of all the chemical reactions present inside a living body. All the chemical reactions in a living organism. A living organism या तो वो यूनिसेलुलर भी हो सकता है या मल्टीसेलुलर भी हो सकता है। तो metabolism क्या है? Metabolism है हमारा all the chemical reactions in the living organism. अब ये living organism आइदर आपका यूनिसेलुलर भी हो सकता है, मतलब एक सेल से बना हुआ, और मल्टीसेलुलर भी हो सकता है। तो मल्टीसेलुलर होगा तो हम लोग उसका एग्जांपल अगर प्लांट्स को कंसिडर करें तो प्लांट्स में क्या होता है, फोटोसिंथेसिस भी होता है और रेस्पिरेशन भी होता है। तो फोटोसिंथेसिस में क्या है, एक नया सब्सटेंस बन रहा है, उसको बोलेंगे एनाबॉलिक रिएक्शन। और रेस्पिरेशन में क्या है कि जो ग्लूकोज बना उसका ब्रेकडाउन होगा ताकि वो एनर्जी लिबरेट करे, तो उसको बोलेंगे कैटाबॉलिक रिएक्शंस। तो metabolism जो मेटाबॉलिक रिएक्शंस होता है वो दो तरीके का होता है, एक होता है आपका कैटाबॉलिक या कैटाबॉलिज्म और दूसरा होता है एनाबॉलिज्म। इसमें क्या होता है, ब्रेकडाउन होता है कैटाबॉलिज्म में, ब्रेकडाउन ऑफ सब्सटेंस, और इसमें क्या होता है, फॉर्मेशन। जैसे अगर हम लोग बात करें तो जो हमारा फोटोसिंथेसिस होता है वो हमारा कैसा रिएक्शन है, एनाबॉलिक रिएक्शन है। क्यों? क्योंकि फोटोसिंथेसिस में क्या होता है, कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर मॉलिक्यूल मिलकर के क्या बनाते हैं, ग्लूकोज बनाते हैं। तो हमारा नया सब्सटेंस एक बन रहा है, यहाँ आप लिख सकते हैं formation of a new substance. Glucose एक सब्सटेंस बन रहा है, तो उस प्रोसेस को क्या बोलते हैं, फोटोसिंथेसिस। तो फोटोसिंथेसिस हमारा जो क्या है वो है एनाबॉलिक रिएक्शन। अब यही ग्लूकोज को जब यूज़ करेगा प्लांट्स एनर्जी डिराइव करने के लिए, एनर्जी गेन करने के लिए, तो उसको बोलते हैं रेस्पिरेशन। रेस्पिरेशन में क्या है, एटीपी बनेगा। तो इस जब ये दोनों को एक साथ हम लोग कंसिडर करेंगे तो बोलेंगे कि मेटाबॉलिक रिएक्शंस है। लेकिन अगर हम लोग रेस्पिरेशन को अलग से डिफाइन करेंगे तो हम लोग डिफाइन करते हैं कि respiration is a catabolic reaction, exergonic मतलब कि जिसमें जो एनर्जी है वो लिबरेट होगा। लेकिन वहीं अगर फोटोसिंथेसिस को डिफाइन करते हैं तो हम लोग डिफाइन करते हैं कि photosynthesis is endergonic and anabolic. ठीक है, अब कुछ कुछ ऐसे रिएक्शंस होते हैं जिनमें एनाबॉलिज्म या एनाबॉलिज्म प्लस कैटाबॉलिज्म ये एक साथ ही होता है, तो वैसे रिएक्शन को क्या बोलेंगे हम लोग? एम्फीबॉलिक, एम्फीबॉलिक रिएक्शंस या एम्फीबॉलिक पाथवे। इसका एक सबसे अच्छा एग्जाम्पल क्या है हमारा? क्रेब्स साइकिल। क्रेब्स साइकिल या टीसीए साइकिल। कैसे? क्रेब्स साइकिल क्या होता है? चेन है जिसमें रहता है, तो उसमें क्या होता है, कुछ कुछ कंपाउंड जैसे कि अल्फा कीटोग्लूटरिक एसिड है, फिर एसेटाइल कोएंजाइम ए जो रिलीज होगा, तो ये सब क्या होता है, नया सब्सटेंस का फॉर्मेशन करने में हेल्प करता है। तो एक साइड तो आपका, क्योंकि रेस-, मतलब रेस्पिरेशन में तीन स्टेप होता है, ग्लाइकोलिसिस, क्रेब्स साइकिल और ईटीएस। तो क्रेब्स साइकिल क्योंकि रेस्पिरेशन का है और रेस्पिरेशन खुद में कैसा है, कैटाबॉलिक रिएक्शन है, बट क्रेब्स साइकिल में कुछ कुछ सब्सटेंस ऐसे निकलते हैं जो कि सेल में अदर सब्सटेंस को बनाने के काम आते हैं, तो इसको बोलते हैं हम लोग एम्फीबॉलिक रिएक्शंस। अब एनसीईआरटी एक लाइन लिखती है कि अगर हम लोग केमिकल रिएक्शंस को बाहर एक टेस्ट ट्यूब या एक लैबोरेटरी कंडीशन में उसको, ये सारा तो सेल में हो रहा है ना, एक लिविंग, living organism में हो रहा है, बट हम लोग इसको आर्टिफिशियली अगर लैब में करवाएँ तो वो रिएक्शन लिविंग भी नहीं होगा, नॉन लिविंग भी नहीं होगा, बट वो रिएक्शन खुद में कैसा होगा, एक लिविंग रिएक्शन होगा, क्योंकि वो रिएक्शन टेक प्लेस हो रहा है। अब क्योंकि वो लिविंग बीइंग के अंदर नहीं हो रहा है, लिविंग बीइंग, living organism के बॉडी के अंदर नहीं हो रहा है, तो ना हम लोग उसको ऐसा नहीं कह सकते हैं कि वो जो नॉन लिविंग है रिएक्शन या वो रिएक्शन जो है वो लिविंग है, बट वो रिएक्शन खुद में कैसा है, खुद में लिविंग है, क्योंकि वो क्या हो रहा है, टेक प्लेस हो रहा है। ठीक है, तो क्या कह सकते हैं कि जो metabolism है ये living organism में होता है। ठीक है, living organism में होगा जित-, जितने भी होंगे, आइदर यूनिसेलुलर और मल्टीसेलुलर, और ये metabolism जो है ये आपका डिफाइनिंग फीचर है। तो अभी तक हम लोगों ने तीनों पढ़ा, growth, reproduction और metabolism. उसमें जो metabolism है वो हमारा क्या है, डिफाइनिंग फीचर है। तो अगर किसी ऑर्गेनिज्म में, किसी ऑर्गेनिज्म में मेटाबॉलिक रिएक्शंस हो रहे हैं, किसी भी टाइप के, कुछ किसी चीज़ का फॉर्मेशन हो रहा है, किसी चीज़ का ब्रेकडाउन हो रहा है, तो हम लोग डेफिनेटली ये कह सकते हैं कि क्योंकि ये रिएक्शन उस ऑर्गेनिज्म में हो रहा है तो वो ऑर्गेनिज्म हमारा क्या है, living organism है। ठीक है, अब जो अगला है metabolism के बाद वो है हमारा consciousness.
Consciousness का एक मतलब बेसिक मीनिंग क्या होता है कि हमें पता होता है कि हमारे सराउंडिंग्स में क्या हो रहा है, हम अवेयर होते हैं अपने सराउंडिंग्स के, ठीक है। तो consciousness में क्या होगा, इसको हम लोग जनरली बोल सकते हैं कि अवेयर ऑफ सराउंडिंग्स या इन्वायरमेंट। तो सराउंडिंग्स में जैसे जैसे चेंजेस होंगे वैसे वैसे जो living organism होगा वो भी अपने आप को उस तरीके से अडेप्ट करना चाहेगा। तो इसमें क्या है consciousness में, सब एक होता है माइमोसा प्यूडिका एक प्लांट, इसको हम लोग छुईमुई प्लांट बोलते हैं। तो उसके हम लोग जब लीफ को टच करते हैं तो क्या होता है, वो श्रिंक करता है। तो क्या हुआ, जो हम लोग टच किए वो हमारा स्टिमुलस था, और जब वो, वो श्रिंक कर गया, सिकुड़ गया उसका पत्ता, वो क्या हो गया, रिस्पॉन्स हो गया। तो जब स्टिमुलस दे रहे हैं और वो रिस्पॉन्स कर रहा है, इसका मतलब क्या है कि वो जो प्लांट है वो लिविंग है। तो कहने का मतलब कि स्टिमुलस क्या है, इसको हम लोग बोल सकते हैं stimuli. External change to which living organism response. अब ये स्टिमुलस जो है वो तीन तरीके का हो सकता है। हमारा जो स्टिमुलस है ये तीन तरीके, या तो फिजिकल होगा, जैसे अभी हम लोग देखें माइमोसा प्यूडिका के एग्जाम्पल में, या तो केमिकल होगा या बायोलॉजिकल होगा, ठीक है। तो हम लोग इसको सेंसिटिविटी ही बोलते हैं क्योंकि सेंसिटिव है। कहने का मतलब क्या कि एक्सटर्नल चेंज या एक्सटर्नल किसी अल्टरेशन के वजह से क्या हो रहा है, वो living organism रिस्पॉन्स कर रहा है। तो हम लोग क्या बोलते हैं कि उसके प्रति या उसके रिस्पेक्ट में वो क्या है, सेंसिटिव है। तो इसको हम लोग सेंसिटिविटी भी बोल सकते हैं, ठीक है। एग्जाम्पल्स क्या हो सकता है, फोटो पीरियड जो होता है, photo period in plant affect flowering. अब इसको हम लोग क्या कहेंगे, जैसा कि नाम से पता चल रहा है, फोटो और पीरियड। फोटो मतलब लाइट और मतलब ये टाइम। तो फ्लावरिंग जो है वो दो पे डिपेंड करता है, उसमें से एक हमारा क्या है, फोटो पीरियड। फोटो पीरियड कहने का मतलब कि प्लांट जो है वो लाइट के एक्सपोजर में कितने टाइम तक है। कुछ प्लांट्स जो होते हैं वो मोर देन सिक्स आवर्स या सेवन आवर्स डे लाइट में एक्सपोजर चाहते हैं तभी उनमें फ्लावरिंग जो होता है वो इंड्यूस होता है। तो लाइट हमारा अब यहाँ पे क्या है, एक्सटर्नल फैक्टर है, और फ्लावरिंग क्या है, उसके प्रति रिस्पॉन्स है। अगर अगर जो एक्सपोजर है डे लाइट में वो उतने टाइम तक होगा तो फ्लावरिंग होगा, अगर उससे कम हो रहा है तो फ्लावरिंग नहीं होगा। इसी में हमारा एक और एग्जाम्पल क्या है, मिमोसा या माइमोसा प्यूडिका, इसको छुईमुई प्लांट बोलते हैं। हम लोग हम लोग इसके लीफ को टच करेंगे, अगर इसका लीफ जो है वो इन्फ्लेटेड पोजीशन में है, ऐसे इन्फ्लेटेड है, तो टच करने के बाद क्या हो जाएगा, ये श्रिंक कर जाएगा। फिर कुछ टाइम बाद क्या होगा, ये दोबारा टर्जिड हो जाएगा। इसका मतलब जनरली क्या होता है, इसमें टर्जिडिटी लॉस हो जाती है इसके सेल्स की। टर्जिडिटी क्या होता है, एक सेल में कितना अमाउंट ऑफ वाटर है जो कि सेल को स्वेल किए हुए है, मतलब उसको सेल वॉल, सेल वॉल और सेल मेम्ब्रेन के जो बीच का स्पेस है उसको कम किया हुआ, मतलब पूरा टर्जिड कंडीशन में है, वो स्वेल है पूरा। तो ये हो गया consciousness. और हाँ, तो अब क्योंकि consciousness जो है वो सिर्फ living organisms में ही हो रहा है, तो consciousness हमारा क्या है, डिफाइनिंग फीचर है। तो अगर किसी living organism में consciousness है या किसी ऑर्गेनिज्म में consciousness है या किसी सब्सटेंस में consciousness है, तो हम उसको कह सकते हैं कि वो क्या है, living organism है। अब यहीं पे एक एग्जाम्पल आता है कि जो इंसान कोमा में है, क्या वो लिविंग है या नॉन लिविंग है। तो याद रखना है, ये सवाल एनसीईआरटी में ही पूछा है। तो याद रखना है कि क्योंकि वो इंसान कोमा में है, इसका मतलब ये नहीं है कि उसके बॉडी के अंदर जो रिएक्शंस हो रहे हैं, जितने भी ऑर्गन्स हैं, वो काम नहीं कर रहे हैं, वो कंडीशंस में काम करते हैं, बस उसका जो ब्रेन होता है वो उस टाइम पे रिस्पॉन्स नहीं कर पाता है एक्सटर्नल स्टिमुलस के, तो वो लिविंग है, डेफिनेटली लिविंग है, ठीक है। और एक और है हमारा सेल्फ consciousness एक टर्म होता है, मतलब कि ह्यूमन बींग्स जो है वो खुद के बारे में सेल्फ कॉन्शियस है। जैसे कभी क्या है, अभी टाइम मान लीजिए कि टेन थर्टी ए एम हो रहा है, तो हम, हमें पता है कि इसके बाद हमें क्या करना है, इसके पहले हमने क्या किया था, अब हमने क्या करना, मतलब हम खुद के बारे में अपने इन्वायरमेंट से कंसियस हैं, उस, उस चीज़ के बारे में सेंसिटिव हैं। तो सिर्फ सेल्फ consciousness जो है वो सिर्फ ह्यूमन बीइंग का ही फीचर है। Self consciousness human being ही शो करता है, ठीक है। मतलब कि अपने outer environment with respect to time में क्या होता है, ये इसको पता होता है कि हमें हमारे आउटर इन्वायरमेंट में क्या-क्या चल रहा है, ठीक है। तो ये हो गया metabolism, फिर आपका consciousness. अब एक लास्ट जो है वो है cellular organization.
Cellular organization का मतलब, ऑर्गेनाइजेशन का मतलब क्या होता है? किसी भी, जैसे कि हम लोग बात करते हैं कोई पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन है, उसका मतलब क्या है कि बहुत से लोग जिनका आइडियोलॉजी सेम होगा, मतलब विचारधारा सेम होगा, वो साथ में आकर एक किसी पार्टी का फॉर्मेशन किए हैं। तो उसी तरीके से क्या होता है, living organisms में क्या होता है, cellular organization एग्जिबिट करते हैं living organism. अब सेल क्या है, सेल हम लोगों ने जैसा कि पहले के वीडियोस में देख, देख रखा है कि वो स्ट्रक्चरल फंक्शनल स्मॉलेस्ट यूनिट है हमारे बॉडी का या किसी भी ऑर्गेनिज्म का, ठीक है। और जब यही सेल्स ऑर्गेनाइज हो जाएंगे, ठीक है, तो क्या बनाते हैं, टिश्यू। फिर टिश्यू क्या बनाएगा, ऑर्गन। फिर ऑर्गन जब बहुत सारे अपने साथ कंपेटेबिलिटी में काम करेंगे तो ऑर्गन सिस्टम बनाएंगे। और फाइनली क्या होता है, ऑर्गेनिज्म का फॉर्मेशन होता है कंप्लीट, जैसे कि हम लोग कंप्लीट ऑर्गेनिज्म है। तो कहने का मतलब क्या है कि जो स्मॉलेस्ट यूनिट है हमारे बॉडी में, ठीक है, सेल। सेल क्या होता है कि ऑर्गेनाइजेशन शो करता है। जैसे कि बहुत सारा सेल क्या है, सेम ओरिजिन का, शेप थोड़ा मोड़ा वैरी कर सकता है बट फंक्शन सेम होगा। तो वैसे सेल्स जो हैं वो एक साथ आकर के टिश्यू का फॉर्मेशन करते हैं, फिर टिश्यू साथ आकर के ऑर्गन का फॉर्मेशन करते हैं, फिर ऑर्गन, बहुत सारे ऑर्गन आएंगे और एक सिंक्रोनाइजेशन, सिंक्रोनाइज हो जाएंगे। मतलब जैसे कि डाइजेशन होता है तो हमारा सलेवरी ग्लैंड टिश्यू क्या है, सेले-, ये सलेवरी ग्लैंड एक ऑर्गन है, ग्लैंड है, ठीक है। वैसे ही हमारा स्टमक क्या है, एक ऑर्गन है। स्मॉल इंटेस्टाइन क्या है, एक ऑर्गन है। तो ये सारा एक साथ कॉम्पिटेबल होकर सिंक्रोनाइज वे में काम कर रहा है, तो हम लोग कहते हैं कि डाइजेस्टिव सिस्टम है ये हमारा। वैसे ही रेस्पिरेटरी सिस्टम है। तो ये सारे ऑर्गन सिस्टम जो हैं, जैसे कि ऑर्गन सिस्टम, सेंस ऑर्गन जो होते हैं वो पांच होता है, eyes, ear, nose, tongue, skin, यहीं से लिंक करिए। ये पांच सेंस ऑर्गन्स हैं, मतलब इनके थ्रू हम लोग सेंस करते हैं। जैसे स्किन है हमारा पूरे बॉडी में, कहीं भी कुछ हॉट सब्सटेंस में टच हो जाता है तो हम तुरंत उसको वहाँ से विथड्रॉ करते हैं, अपने जिस पार्ट में टच हुआ है, जैसे उंगली है किसी गर्म चीज़ पे रख, रखा, रखा गया, हम लोग वहाँ से उसको तुरंत विथड्रॉ करेंगे, पुल करेंगे, क्योंकि वो हमारा रिस्पॉन्स है वो, और वो हॉट ऑब्जेक्ट क्या है, स्टिमुलस है। वैसे ही हम आई से क्या होता है, विज़न है हमारा, ईयर क्या हमें सुनने में हेल्प करता है, नोज़ क्या है, स्मेल सेंसेशन है इसका। तो इसी तरीके से सेंस ऑर्गन जो है, उस एक सेंस ऑर्गन पांच होते हैं। फिर ऑर्गन सारे एक साथ, अब एक साथ काम करेंगे तो ऑर्गन सिस्टम बनाएंगे और ऑर्गन सिस्टम फाइनली ऑर्गेनिज्म बनाएगा। तो Cellular organization सिर्फ living organism में ही देखने को मिलता है।
ठीक है, ये नॉन लिविंग में देखने को नहीं मिलता है। तो हम लोग कह सकते हैं कि Cellular organization जो है वो डिफाइनिंग फीचर है किसी भी लिविंग इंडिविजुअल का। तो अब हम लोगों ने पांच पढ़ा, growth, reproduction, metabolism, consciousness और Cellular organization. तो इन पांचों में से ग्रोथ और सारे तो इंपॉर्टेंट फीचर सभी हैं जितने हम लोगों ने पांच पढ़ा अभी तक, लेकिन जो डिफाइनिंग फीचर हैं वो सिर्फ तीन हैं, metabolism, consciousness और Cellular organization. मतलब कि ये किसी अगर सब्सटेंस में शो हो रहा है, किसी ऑर्गेनिज्म में शो हो रहा है, हम लोग डेफिनेटली कह सकते हैं कि वो जो ऑर्गेनिज्म है वो क्या है, living organism है। तो ये याद रखना है। तो इस वीडियो में हम लोगों ने फीचर्स इंपॉर्टेंट कवर कर लिए हैं। अब नेक्स्ट वीडियो में हम लोग क्लासिफिकेशन, नॉमेनक्लेचर पे और क्या होता है। तो अभी तक अगर आपको वीडियो पसंद आया है, ये समझ में आया पूरा, तो इसको लाइक करें प्लीज़, इसको शेयर करें, और चैनल में अगर अभी आप नए हैं तो इसको सब्सक्राइब करें। हम लोग नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे नॉमेनक्लेचर टॉपिक के साथ। Thank you.